Welcome to the social science lecture. In last lecture we completed our trip at Munnar. So today we will discuss about the different type of tourism. तो कल मैंने आपको बताया था कि अलग अलग जो टूरिस्ट आते हैं उनका इंटरेस्ट भी अलग अलग होता है, उनका टेस्ट भी अलग अलग होता है। तो हर किसी को अलग अलग टाइप के टूरिज़्म में जो है इंजॉय करना होता है। तो कौन कौन से टूरिज़्म होते हैं डिफरेंट टाइप के? तो पहला है एडवेंचर टूरिज़्म। तो क्या होता है एडवेंचर्स, जिसमें एडवेंचर होता है। It include exploration of the remote area adventures activity, जिसमें एडवेंचरस एक्टिविटीज़ होती हैं, यानी कि बहुत मुश्किल होता है यहाँ पर। तो इसमें कौन कौन से इंक्लूड होते हैं? Trekking. Trekking is the popular in the places like Ladakh, Sikkim और हिमालयाज़। ये काफ़ी फेमस होती है यहाँ पर, काफ़ी पॉपुलर होती है ट्रैकिंग। आपको पता है कि बर्फ़ पर होती है, तो ये आ, जो है काफ़ी फेमस है। Skiing is the popular in Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir. Next है water rafting attracts adventure tourist to Uttarakhand, Assam and the Arunachal Pradesh. तो ये एडवेंचर टूरिज़्म जिसको लोग जो हैं यहाँ पर टूरिस्ट आते हैं वो इसको एंजॉय करने आते हैं, तो ये एडवेंचर टूरिज़्म में आता है। तो डू you know पे आ जाइए। डू यू में डू you know में आपको बताया है मालावत पूमा ए माउंटेनियर्स, ये माउंटेनियर्स है, become the youngest girl to climb Mount Everest at the age of thirteen. जिसने थर्टीन ईयर्स की एज में, यानी कि थर्टीन ईयर्स की है वो लड़की, और उसने मतलब माउंट एवरेस्ट जो सबसे ऊँची चोटी मानी जाती है उसको जो है उसने वहाँ पर जाकर जो है उसको यानी कि उसको वहाँ पर उसको फ़तेह किया। वहाँ पर इंडियन जो वहाँ का झंडा है या फ्लैग है उसको वहाँ पर उसने मतलब होस्ट किया। She hosted the Indian tricolour there, यानी कि वहाँ पर झंडा फहराया उसने, इंडियंस का नाम ऊँचा किया। तो ये सिर्फ ओनली बेटा थर्टीन ईयर्स की गर्ल है। नेक्स्ट आ जाइए वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म। तो वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म में जैसा कि आपको नाम से ही पता है कि जंगली जहाँ पर जानवर एनिमल्स होते हैं तो वहाँ पर उस उस टूरिज़्म में क्या होता है, तो इंडिया से rich forest cover the shelter a large variety of wild life. आपको पता है कि बहुत बड़ा यहाँ पर फॉरेस्ट होते हैं, बहुत बड़े बड़े फॉरेस्ट होते हैं जो वाइल्ड लाइफ को शेल्टर्स जो है देते हैं, यानी कि वहाँ उनको रहने के लिए घर प्रोवाइड करवाते हैं। तो some species found here the Ganga sharks, blue whale, snow leopards, Asiatic lions, royal Bengal tiger. तो ये वहाँ की कुछ ऐसी वाइल्ड लाइफ जो है स्पीशीज़ हैं जो वहाँ पर पाई जाती हैं। Some of them are endangered and need to be protected. इनमें से बहुत सारे एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं और उनको प्रोटेक्शन की खास ज़रूरत है, यानी कि जो लुप्त होने की कगार पर हैं।
और उनको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो ये आपको नीचे पिक्स दिखाई हुई है Jim Corbett National Park. Jim Corbett National Park कहाँ पर है? आ, ये आप फाइंड करेंगे कि कहाँ पर है। ठीक है बेटा, फिर मैं आपको बताऊंगी कहाँ पर है। तो इसमें क्या है, एंडेंजर्ड एनिमल क्या होते हैं, are facing threat and are sorry facing threat and are on the verge of the extinction, यानी कि जो बिल्कुल लुप्त होने की कगार पर होते हैं उनको कहा जाता है। और ये काफ़ी जो है आ, मतलब इनको काफ़ी ख़त्म होने की कगार पर है। नेक्स्ट है एक्सटिंक्ट एनिमल्स, यानी कि ये वो एनिमल्स होते हैं जो बिल्कुल डिसअपियर हो चुके हैं। इनमें से आपका डायनासोर है, तो डायनासोर बिल्कुल लुप्त हो चुका है, हमने सिर्फ उसको बुक्स में पढ़ा है लेकिन हमने उसको कभी देखा नहीं है। तो ये होते हैं एक्सटिंक्ट एनिमल। तो बेटा आपने मेरे को लगता है कि फाइंड किया होगा कि कहाँ पर है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो मैं फिर बता देती हूँ कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपका उत्तराखंड में है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट आ जाइए पिलग्रिमेज टूरिज़्म। पिलग्रिमेज टूरिज़्म जैसा कि आपको नाम से ही पता है कि जहाँ पर तीर्थ यात्रा पे यानी कि जो धार्मिक स्थल होते हैं वहाँ पर लोग जाते हैं, जिनको काफ़ी जो है जिनका इंटरेस्ट मतलब भगवान की तरफ होता है तो वहाँ पर ये जाते हैं। तो India is famous for temples, आप सबको पता है कि भारत जो है टेम्पल्स के लिए, चर्चेस के लिए, मॉस्क्यूज, गुरुद्वारास, तो इन सब के लिए काफ़ी जो है फेमस माना जाता है। तो बहुत सारे तीर्थ यात्री हैं जो वैष्णो देवी की यात्रा करते हैं, गोल्डन टेम्पल है, अजमेर शरीफ है, तो बहुत सारी ऐसी हैं, चर्च है, सेंट कैथड्रल चर्च है, तो ये वहाँ पर जाकर जो है अपना मतलब वहाँ इनको इंटरेस्ट होता है तो ये वहाँ पर जाते हैं। Do you know में आ जाइए। India has the become a popular destination for medical tourism. आपने तो सिर्फ अभी ये तीन ही पढ़े हैं, लेकिन एक और टूरिज़्म भी होता है जो कि होता है जिस किस नाम से है, मेडिकल टूरिज़्म, जहाँ पर बहुत सारे फॉर्मर आकर यहाँ पर क्या करते हैं, come here for medical treatment, यहाँ पर ट्रीटमेंट लेने आते हैं अपना मेडिकली। जैसे आपने केरला का आ, आपने मसाज केरला का आयुर्वेदिक सेंटर पढ़ा था, तो इसी तरीके से बहुत सारे और भी टूरिज़्म है, लेकिन कुछ उसमें से जो मेन मेन थी वो मैंने आपको आपकी बुक में जितना है मैंने बता दिया।
The tourist can use a variety of means of transport. आप सबको पता है कि हमारे यहाँ पर हर टाइप का ट्रांसपोर्ट अवेलेबल होता है। कार है, जीप है, बस है, बाई एयर है, बाई रोड है, बाई बस है। तो ये यहाँ पर मतलब हर टाइप का वो चाहे जो मर्ज़ी आप उस ट्रांसपोर्ट को यूज़ कर सकते हैं। It is important to make booking in advance for the comfortable travel. तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि हम अपनी बुकिंग पहले से ही जो है करवा लें और जो पेमेंट होती है वो हम कैश, चेक या क्रेडिट कार्ड किसी से भी जो है हम पे कर सकते हैं। जो क्रेडिट कार्ड है वो किस नाम से जाना जाता है? प्लास्टिक मनी के नाम से भी जाना जाता है। जो फॉरेन फॉरेन टूरिस्ट होते हैं वो कैसे करते हैं? वो अपनी currency pay in the currency of their own country, अपनी करेंसी में यानी कि जो उनके अपने देश की करेंसी होती है उसमें पे करते हैं और फिर ट्रैवल एजेंट उनको चेंज करके जो यहाँ पर बाय चेक यानी कि get travellers cheque exchange and pay in the local currency, इनको लोकल करेंसी में चेंज करके देता है। तो अब आपको बताते हैं कि स्टेप कौन कौन से स्टेप्स जो हैं उठाने चाहिए जो ताकि हम अपने इंडिया में और ज़्यादा टूरिज़्म को इम्प्रूव कर सकें। तो पहला है people should exist exhibit the spirit of अतिथि देवो भवा, कि लोगों के बीच में ये भावना तो होनी चाहिए कि अतिथि जो होते हैं देव होते हैं। तो बेटर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी होनी चाहिए, इम्प्रूव्ड इंफ्रास्ट्रक्चर होने चाहिए जिसमें better road, hotel, restaurants, better policing to control the crime rate, और यहाँ पर अच्छी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए ताकि क्राइम को रोका जा सके। Cleanliness everywhere specially at the tourist sites, banning disfigurement of monument, यानी कि डिसफिगरमेंट यानी कि मॉन्यूमेंट्स को कोई नुकसान ना पहुँचे, वहाँ पर कुछ लिखा ना हो, तो ये बैन सब बैन होने चाहिए। नेक्स्ट है टूरिस्ट असिस्टेंस सेंटर, यानी कि टूरिस्ट को असिस्ट करने के लिए अलग अलग सेंटर भी होने चाहिए। नेक्स्ट आ जाइए, do you know the tourism ministry has decided to reward those states government that ensure cleanliness and provide necessary facilities to the tourist at the place of tourist interest. यानी कि जो टूरिस्ट बाहर से आते हैं तो टूरिज़्म मिनिस्ट्री ने ये डिसाइड किया कि उनको हम रिवार्ड देंगे, उनको हम प्राइज़ देंगे जो वहाँ पर बिल्कुल जो है वहाँ पर क्लीनिनेस होगी और जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं उनको जो है फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाएगा, तो उनको वहाँ पर उनको रिवार्ड भी दिया जाएगा स्टेट गवर्नमेंट्स को। तो इसके साथ ही बेटा हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। थैंक्स।